नमस्कार दोस्तों and welcome back to the channel I hope you guys are doing well मेरा नाम है जग्दीश और फिर से एक बार आप सभी का स्वागत हैं आपके अपनी चैनल आटो मोबाइल दियने में आज की इस वीडियो में दोस्तों Honda City के साथ में Skoda के Rapid को compare करने वाले हैं और आप सभी को मालूम है कि दोनों ही गाड़ियों का segment सेम है लेकिन जिस price point पर Skoda ने Rapid को launch किया है उसकी कीमत की वज़े से Skoda Rapid अब अपने segment के साथ साथ सब 4 मिटर segment को भी कड़ा मुकाबला दे रही है यहाँ पर हम दोनों ही गाड़ियों के cable petrol manual top end variant को ही compare करेंगे क्योंकि दोनों ही गाड़िया अब डीजल में available नहीं है और Skoda की Rapid अभी थक automatic में available नहीं है इन दोनों गाड़ियों में लगबग 1,56,000 रुपीज से लेकर दोस्तो 1,86,000 रुपीज का price gap बनता है हर वीडियो की तरह इस वीडियो को भी हमारे साथ में आखिर तक बने रहीएगा हर section के बाद में अगर आपके जहन में कुछ doubt है तो वो clear हो जाएंगे और वीडियो खतम होने से पहले मैं आपको दोनों गाड़ियों का price gap बताऊंगा जिसके कारण वश आप अपने लिए एक सही फैसला कर पाएंगे कि आपको Honda की city लिनी चाहिए या फिर skoda की rapid आप क्या सोचते हैं दोस्तों आपको लगता है कि Honda की city आपको rapid से ज्यादा बहतर build quality offer कर पाती है इन दोनों गाड़ियों में जो price gap मैंने अभी आपको बताया है दोस्तों क्या वो आपको मजबूर कर सकता है कि Honda की city को भूल कर आपको skoda की rapid को घर लेकर आना चाहिए दोनों में से कौन सी गाड़ी आपके राए में आपके लिए value for money product साबित होती है इस बारे में आप क्या सोचते हैं दोस्तों आपकी राए नीचे comment box में जरूर लिखेगा दोस्तों जिसका मुझे हमेशा इंतजार रहता है और अगर आपके जहन में भी ऐसे कई सारे सवाल हैं तो जानेंगे उन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में So let's begin दोस्तों तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों की price range और segment के बारे में तो जहां तक price range की बात है 4 meter plus का mid-size sedan segment है ये दोस्तों जिसकी price टार्ट होती है 7,49,000 रुपीज से लेकर और ये जाती है 15,00,000 प्लस तर segment में यहाँ पर दोस्तों आपको Skoda की Rapid और Honda की City के अलावा Volkswagen के Vento आ जाती है मारूती की Siaz आ जाती है और Hyundai की वेरना जैसी गाड़ियां आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन हम सभी को ये मालूम है दोस्तों की आज की rate में SUV segment बहुत ही ज्यादा popular हो चुगा है इंडिया में जिसकी वज़े से इस segment की गाड़ियां कुछ कम दिख रही है तो अपने प्राइस के दम पर और बाकी सारे characteristics के दम पर युंडाई क्रेटा किया सेल टॉस कुछ हद तक टाटा की हैरी और अंजी की हेक्टर ये गाड़िया भी इनके लिए एक बहतरीन alternate option साबित हो रही है दोस्तो आगे मुड़ते हैं वीडियो में और बात कर लेंगे दोनों ही गाड़ियों के dimensions के बारे में तो जैसे की आप अपनी screen पर देख पा रहे हैं दोस्तो Honda City से एकर Rapid को compare कर तो Rapid मात्र width के मामले में 4 mm बड़ी है Honda City से वहीं Honda City Rapid से length के मामले में 27 mm, height के मामले में 29 mm और wheelbase के मामले में लगबग 48 mm ज्यादा बड़ी हैं अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के engine performance के बारे में तो जहां पर Honda की City में आपको मिलता है 1.5 liter का naturally aspirated engine जो की 119 PS की power generate करता है 6600 RPM और 145 Nm का torque generate करता है 4600 RPM वहीं इस Koda की Rapid में आपको 1 liter 3 cylinder turbo charge TSI petrol engine मिलता है जो की 110 PS की power generate करता है 5250 RPM और 175 Nm का torque produce करता है 1750 से लेकर 4000 RPM पर आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देख लेते हैं कि build quality के मामले में दोनों गाड़ियां कैसी है तो एक नजर डालेंगे दोनों ही गाड़ियों के curve weight पर शुरू करते हैं Honda City से तो Honda City का वजन है 1063 kg से लेकर 1088 kg तर वही rapid का वजन है दोस्तों 1112 kg से लेकर 1138 kg तर वजन के मामले में स्कोडा की rapid Honda City से लगबग 50 kg ज्यादा मजबूत है दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले ground clearance के मामले में तो जहाँ पर Honda City में आपको approximately 165 mm ground clearance मिल जाता है वहीं स्कोडा की rapid में आपको 168 mm का ground clearance मिल जाता है अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के turning radius के मामले में तो यहाँ पर दोनों गाड़ियों में turning radius का मामला बराबर है क्योंकि दोनों गाड़ियों आपको 5.3 मिटर का turning radius ओफर कर पाती है आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के fuel tank capacity के बारे में तो जहाँ पर हॉन्डा की city आपको मातर 40 लिटर का fuel tank ओफर करती है वहीं स्कोडा की rapid इस से 15 लिटर बड़ा यानकि 55 लिटर का fuel tank आपको ओफर करती है तो जहाँ तक fuel tank capacity की बात होई ही रही है लगे हाँ तो दोनों ही गाड़ियों के mileage की हम बात कर लेते हैं तो जहाँ पर हॉन्डा की city में आपको मातर 17.4 kmpl का mileage ओफर किया जाता है वहीं स्कोडा की rapid आपको 19 kmpl का mileage ओफर करती है वहीं हॉन्डा की city आपको segment में लगबख सबसे ज़्यादा 510 लिटर का boot space ओफर कर पाती है Now let's move on and talk about the alloys या फिर wheels के बारे में तो दोनों ही गाड़ियों में आपको 16 inches के alloys देखने को मिल जाते हैं तो अब तक की वीडियो में दोस्तों आप समझ गये होंगे कि काफी सारी जगहों पर आपको स्कोडा की rapid बहतर नजर आती है और कुछ जगहों पर हॉन्डा की city बहतर नजर आती है आप क्या सोचते हैं आपकी राए नीचे comment box में ज़रूर लिखिएगा इसके अलबा अगर हम features की बात करें तो एक नजर दोनों ही गाडियों में मिलने वाले common features पर डालते हैं दोस्तों और शुरुआत करेंगे सबसे पहले features से तो दोनों गाडियों में आपको LED headlamps देखने को मिल जाते हैं LED DRLs आपको मिल जाएंगे Front fog lamps आपको दोनों गाडियों offer करती है साथी साथ auto headlamp का feature भी आपको दोनों गाडियों में मिल जाएगा LED tail lamps आपको दोनों गाडियों offer करती है 16 inches के alloy wheels आपको मिल जाएंगे Electronically adjustable and auto fold ORVM with turning indicator आपको दोनों गाडियों में मिल जाती है Leather seat up holes आपको दोनों गाडियों में देखने को मिल जाएंगी जहां Honda की city आपको clear pure leather offer करती है Rapid में आपको leather 8 seats मिल जाती है Leather wrap steering wheel and gear knob आपको दोनों गाडियों में देखने को मिल जाएगा Front armrest and rear armrest with storage spaces दोनों गाडियों में आपको देखने को मिल जाता है Music system की जहां तक बात करें तो आपको Honda City में 7 inch का music system आता है वहीं Rapid में आपको 8 inch का touchscreen music system आता है लेकिन दोनों ही गाडियों में आपको basic features जैसे की AM, FM, USB, Aux and Bluetooth connectivity, Android, Auto और Apple CarPlay जैसे features मिलते हैं लेकिन मेरी राय में Skoda की Rapid में शायद Apple CarPlay नहीं आता है दोनों ही गाडियों में आपको steering mounted controls आफर किये जाते हैं दोनों गाडियां आपको fully automatic climate control के साथ आती है दोनों ही गाडियों में आपको cruise control का feature भी आफर किया जाता है tilt and telescopic power steering की आपको दोनों गाडियों में मिल जाती है rear AC vents भी आपको दोनों गाड़ियां offer करती है, rain sensing bypass भी आपको दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाएगे, उसके आगे जहां तक safety की बात है, दोस्तों, minimum dual airbag आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाएगा ABS plus EBD मिल जाता है rear view parking camera with rear sensors आपको मिल जाएगे parking के लिए साथ ही साथ आपको दोनों गाड़ियों में day night IRVM ISOFIX child seat मिल जाते हैं और rear spoiler का feature भी आपको दोनों गाड़ियों में offer किया जाता है आगे बढ़ते हैं वीडियो में दोस्तों और बात कर लेते हैं, rapid में मिलने वाले सारे features के बारे में जो आपको Honda की city में नहीं मिलेंगे और सबसे पहला feature है, squoda की Monte Carlo में आपको flat bottom steering wheel देखने को मिल जाता है, dead pedal footrest आपको मिल जाएगा, cool glove box आपको मिल जाएगा, infrared cut and dark green आपको window glasses मिल जाएगे, साथ ही साथ infrared cut आपको front and rear windshield glasses आपको मिल जाते हैं, उसे के साथ stainless steel की scuff plate आपको squoda में मिलती है, जिसके ऊपर rapid की branding आपको देखने को मिल जाएगी तो लगवाई यही 6 features है जो आपको squoda की rapid offer करती है जो आपको Honda City में नहीं मिलेगी अब बात कर लेते हैं, Honda City में मिलने आपको देखने वाले उन सारे features के बारे में जो आपको squoda की rapid offer नहीं कर पाएंगी और सबसे पहला feature है दोस्तो electronic sunroof आपको city offer करती है shark fin antenna आपको देखने को मिल जाएगा push button start and stop का feature आपको मिल जाएगा, 6 airbag आपको Honda City में मिल जाएगे और last but not least LED front fog lamps आपको Honda City offer करती है तो कुल मिला कर ये वो पांचे features थे दोस्तो जापको Honda City में मिल जाते हैं लेकिन squoda की rapid में देखने को नहीं मिलते है आगे बढ़ते हैं वीडियो में बात करते हैं दोनों ही गाड़ियों के warranty offer के बारे में तो जहां पर Honda की city में आपको 3 साल unlimited km तक की warranty मिलती है वही squoda की rapid में आपको 4 साल 1,00,000 km तक की warranty 4 साल unlimited km रोड़साइड असिस्टन्स और 4 साल में 60,000 km तक 4 labor-free services मिल जाती हैं जिसका interval 15,000 या फिर एक साल में एक बार के interval पर है जो भी सबसे पहले आता है तो मुझे लगता है कि warranty की मामले में यहां पर skoda की rapid आगे निकल जाती है बहुत ही बहतरीन warranty offer आपको offer किया जाता है अब थोड़ी बात और एक नजर हम maintenance पर भी डाल लेते हैं तो इस बारे में कोई दो राई या शक्की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए कि Honda City का maintenance skoda की rapid से definitely कम होगा और हम सब को मालुम है कि skoda का maintenance तोड़ा सा महेंगा होता है लेकिं यहाँ पर हम उससे बच सकते हैं क्योंकि skoda की हर एक गाड़ी में आपको minimum standard 4 साल का warranty period offer किया जा रहा है जो कि बहुत ही बैतरीन है मैंने अभी अभी आपको बताया है उसी के साथ साथ दोनों गाड़ियों में 1,56,000 रूपीज से लेकर 1,86,000 रूपीज का बहुत ही बड़ा price gap है skoda इतनी सस्ती आती है तो यह पैसे जो आप price gap में बचा आते हो उस पैसे से आप अपने लिए extended warranty खरी सकते हो और skoda की गाड़ी को आसानी से maintain कर सकते हो अब आगे मुड़ते हैं इस वीडियो में और बात कर लेते हैं सबसे important section और point के बारे में जो कि है price gap सबसे पहले एक चीज आपको मैं clear कर दूँ दोस्तों की यहाँ पर जो भी prices या मेरी किसी भी वीडियो में जो भी prices code करता हूँ वो सभी के सभी एक शोरूम cost होती है और गाड़ियों के official website से ली हुई होती है तो अपने शहर में exact pricing के लिए आपको हमेशा अपनी नजदे की dealer से संपर्क करने पड़ेगा तो जहां तक Honda City के petrol top end variant की बात है जो कि है ZX manual में एक शोरूम cost मुंबई के हिसाब से आपको 13,35,149 रुपीज तक का मिलेगा वहीं rapid का petrol top end variant जो कि है style manual में आपको मिलेगा एक शोरूम cost मुंबई के हिसाब से 11,49,000 रुपीज का और Monte Carlo जो है वह आपको मिलेगा 11,79,000 रुपीज का दोनों ही गाडियां यानि कि पहला variant style लगभग 1,86,000 रुपीज सस्ता आता है Honda City से और Monte Carlo 1,56,000 रुपीज सस्ता आता है तो यह जो additional cost है लगभग 1,86,000 रुपीज की जो Honda City अपने consumer से ले रही है इस additional cost में Hyundai Verna की तरह कोई भी top notch safety and comfort and convenience के feature Honda City आपको बिलकुल भी offer नहीं करती जिसकी वज़े से यह additional cost justify नहीं हो पाती है दोस्तों तो मुझे लगता है कि अब consumer को यह सोचना चाहिए कि अपने लिए वो कौन सी गाड़ी चुनना चाहते है Honda City या फिर कम पैसे देकर एक बहतरीन प्रीमियम ब्राइंड का प्रीमियम प्रोड़क्स कोडा रैपिड अब एक में जर डालेंगे दोस्तों दोनों ही गाड़ियों के competition पर तो Honda City का price अगर 2,000,000 रुपे से कम कर सकता है Honda तो इस गाड़ी का कोई तोड़ नहीं हो पाएगा क्योंकि यहां पर अपने price के दम पर MG की हेक्टर का जो बेस वीरेंट से लेकर एक उपर का वेरेंट है जिसे हम सेकेंड वेरेंट कह सकते हैं 13,54,000 रुपीस में आता है ये भी Honda City को एक बहुत बहतरीन और तगड़ा competition आपको बताने की जरूरत नहीं है कि आज की डिट में SUV सेग्मेंट कितना popular हो चुका है अब आगे मुड़ते हैं दोस्तों और एक नजर डालेंगे दोनों ही गाडियों के drawback पर तो जैसे कि मैंने अब यह भी आपको बताया price point और SUV सेग्मेंट की popularity की वज़े से कई सारी गाडिया है Hyundai Creta किया, Celtos और कुछ हद तक Tata Harrier और MG के हेक्टर इन गाडियों को एक बहतरीन alternative option और competition दे पा रहे हैं तो price point जो है एक बहुत ही बड़ा drawback है अब सबसे पहले बात करेंगे city के drawbacks की तो मुझे ऐसे लगता है कि Honda City बहुत ही ज्यादा overpriced है features भी नहीं मिलते हैं और कीमत भी बहुत ज्यादा offer कर रहे हैं इसका stiff low speed ride quality जो है Honda City की वो भी एक drawback में हम consider कर सकते हैं दोस्तों और music system जो आता है touch screen वो बहुत ही ज्यादा laggy है आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं जो touch screen music system में AC controls Honda City offer करने की बात कर रही है या कर चुकी है वो बहुत ही ज्यादा inconvenience है अगर हाप गाड़ी चलाते वेक्ट उसे operate करते हैं वहीं rapid की अगर हम बात करें तो इसका जो design है वो मैं थोड़ा सा outdated consider करता हूँ क्योंकि जब से ये launch हुई है तब से वो वही चला आ रहा है जिसकी वज़े से उसे मैंने drawback में consider किया है हाला कि वो एक बहुत ही mature और premium classy styling look देता है उसके cuts बहुत ही बहतर ही है फिर भी मैंने उसे एक drawback में रखा हुआ है और अगला drawback जो मुझे स्कोडा की rapid के साथ में नजर आता है दोस्तों वो है स्कोडा का dealer और service network जो काफी limited है उसकी वज़े से काफी सारे लोग अगर स्कोडा rapid अच्छाईयों की वज़े से लेना भी चाहते हैं तो service center और dealer 200-300 km दूर होने की वज़े से वो बाकी सारी company के और मुड़ जाते है अब आते हैं वीडियो के आखरी पड़ाओ में और जानेंगे overall conclusion की बात तो इसमें यहाँ पर कोई दोर आए नहीं है दोस्तों की इस पूरे वीडियो में और घमासान में Skoda की rapid clearly winner साबित होती है क्योंकि Skoda की rapid हमें बहतर power output and performance देती है better mileage देती है styling बहुत ही बहतरीन offer कर पाती है दोनों ही गाडियों में Skoda rapid की build quality ज्यादा बहतर है better safety हमें offer करती है लगब 1,86,000 रुपीज सस्ते में मिल जाती है और Honda City से कहीं ज्यादा बहतर warranty offer के साथ में ये गाड़ी आती है तो ये सारी चीज़े हमें Honda की City में नहीं मिलते है तो जैसे कि मैंने अभी थोड़ी दर पहले कहा था दोस्तों अभी ये consumer को सोचना है कि अपनी जरूरत और priority के हिसाब से वो दोने में से कौन सी गाड़ी चुनना चाहते है मेरे हिसाब से मेरी राय अगर आप जानना चाहते है तो अपने लिए मेरे खुद के लिए मैं Skoda की Rapid को लेना पसंद करूँगा Indian automobile market बहुती ज़यदा price sensitive है और अगर 1,86,000 रुपी सस्टे में मुझे एक premium brand की premium car मिल रही हो जिसमें कई सारी खुबिया हो price better है, space better है, performance better है build quality better है, safety better है दोस्तों तो मैं definitely Skoda की Rapid पर जाना चाहूंगा Honda मेरे हिसाब से आज की rate में इस segment की सबसे ज्यादा costliest और expensive car है तो मेरे लिए ज्यादा पैसे देकर कम feature वारी कोई भी गाड़ी लेने का sense नहीं बनता है अब आप सोचिएगा दोस्तों आपको तैय करना ही कि आपको दोनों गाड़ीों में से कौन सी गाड़ी लेनी है आप Honda की city की ओर जाना चाहते है या Skoda की Rapid की ओर आपकी क्या राय है आपने किसे चुना ये नीचे comment box में जरूर लिखिएगा आपको क्या लगता है दोस्तों मेरे हिसाब से आज के इस घमासान निश्कोडा की Rapid winner साबित हुई है आप दोनों गाड़ीों में से किसे winner मानते है अपनी राय नीचे comment box में जरूर लिखिएगा और हमेशा की तरह आज के लिए इतना ही दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे अपने दोस्तों के साथ में Facebook और WhatsApp पर शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले अगर आप हमारे चैनल पर नए ही तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन और नोटिफिकेशन के बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले और हमेशा की तरह जब तक हम और आप मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक ही लिए सुरक्षित चलिएगा सुरक्षा नियमों का पालन कीजिएगा अपनी और दूसरों की जान की रक्षा कीजिएगा धन्यवाद दोस्तों